Hello friends, welcome back to the channel. भाई गाड़ी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ना ब्रेकिंग होती है, क्योंकि ब्रेकिंग क्या होता है, हमारी गाड़ी को किसी भी मुश्किल से बचाती है और एक्सीडेंट ना हो इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि गाड़ी की जो ब्रेकिंग है ना वो हर टाइम अच्छे से काम करती रहे। अब कभी-कभी क्या होता है ना, हमारे ब्रेक में जो है कुछ फॉल्ट आ जाता है, जो कि भाई गाड़ी हमें साइन देती है, कुछ सिम्टम हमें दिखाई देते हैं, जिसके कारण हमें ये पता चलता है कि भाई गाड़ी में कुछ ना कुछ दिक्कत है। तो वो सिम्टम क्या है, क्या वो चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है जब भी आपकी ब्रेकिंग में कोई दिक्कत आ रही है, उसी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वो पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी की ब्रेकिंग सिस्टम में कोई बड़ी दिक्कत है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं ताकि आपको पूरी क्लैरिटी आ जाए कि गाड़ी के ब्रेक में दिक्कत आती क्यों है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले समझ लेते हैं कि भाई ब्रेक में दिक्कत आती क्यों है। उसके पीछे जो सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है ना, वो होता है आपका ब्रेक मास्टर सिलेंडर का खराब हो जाना। अब देखिए, बैड ब्रेक मास्टर सिलेंडर का जो सिम्टम है वो क्यों आता है, और सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ब्रेक मास्टर सिलेंडर होता क्या है। अब देखिए, ब्रेक मास्टर सिलेंडर एक यूनिट लगी होती है गाड़ी के इंजन बे में, जिसका काम क्या होता है, जो हमारा प्रेशर पड़ता है ना गाड़ी के पैडल में जब भी हम ब्रेक दबाते हैं तो उसको कन्वर्ट करता है आपका हाइड्रोलिक प्रेशर में। अब देखिए, उसका काम क्या होता है कि वो गाड़ी के जो टायर का मोशन है ना उसको स्लो डाउन करता है और ब्रेक इफेक्टिवली काम करे उसके लिए ब्रेक मास्टर सिलेंडर का इफेक्टिवली काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो पैडल का जो प्रेशर होता है ना उसको भाई ये कन्वर्ट करता है हाइड्रोलिक प्रेशर में, क्योंकि इसके अंदर जो होता है ब्रेक फ्लूइड भरा होता है जो कि भाई ब्रेक सर्किट में ट्रांसफ़र होता है जैसे ही आप ब्रेक पेडल दबाते हैं। अब ब्रेक मास्टर सिलेंडर ख़राब हुआ है ये आपको कैसे पता चलेगा, इसके आपको कुछ सिम्टम दिखाई देते हैं, उसके बारे में ही बात करते हैं यहाँ पे। सबसे पहली चीज़ जो आपको पता चलेगी ना कि आपकी जो ब्रेकिंग एफिशिएंसी है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। अब देखिए, रिड्यूस ब्रेकिंग एफिशिएंसी होती क्या है कि जब आपका ब्रेक मास्टर सिलेंडर माल फंक्शन कर जाएगा ना तो आपकी जो ब्रेकिंग है ना वो बहुत हद तक कम हो जाएगी। आपकी गाड़ी को जिस डिस्टेंस में रुकना चाहिए ना उस डिस्टेंस में आके गाड़ी रुकती नहीं है और भाई वो डिस्टेंस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके कारण क्या होता है गाड़ी का जो एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। आपने ब्रेक लिए और आपकी गाड़ी जहां आप सोच रहे थे वहां पे जाके नहीं रुकी, तो इसका मतलब ये है कि गाड़ी के जो Brakes हैं ना वो इफेक्टिवली काम नहीं कर रहे हैं और आपने पूरा प्रेशर लगाने के बावजूद भी गाड़ी को रोकने में मतलब नाकाम रहे। तो उसके कारण क्या होता है कि आपकी गाड़ी आगे किसी ऑब्जेक्ट से हिट कर सकती है और टाइम पे नहीं रुकेगी गाड़ी, तो हमेशा गाड़ी में कुछ ना कुछ डैमेज ज़रूर होगा। तो इसीलिए ध्यान रखिए कि कभी भी आपको लगता है कि आपकी गाड़ी की जो ब्रेकिंग है ना वो उतनी ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है, जितना आप एफर्ट मार रहे हैं उस हिसाब से गाड़ी रुक नहीं रही है, तो समझ जाइए कि ब्रेक मास्टर सिलेंडर अच्छे से काम नहीं कर रहा है, उसको चेक करवाने की ज़रूरत है। तो भाई हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये प्रॉब्लम ब्रेक मास्टर सिलेंडर से जुड़ी होती है और उसके अंदर जो ऑयल का लेवल है ना, या तो वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है, मेरा मतलब है कि ब्रेक फ्लूइड से।
तो ये ऑयल का लेवल बहुत ज़्यादा कम हो गया है। अब ये कम क्यों होता है, यही हम इसके सेकंड पॉइंट में बात करेंगे, जो आपको सेकंड सिम्टम दिखाई देगा। तो चलिए दूसरे पॉइंट की बात कर लेते हैं। अब दूसरा पॉइंट क्या होता है ना कि ब्रेक फ्लूइड जो है हमारा लीक होने लग जाता है, जिसके कारण हमारा ब्रेक मास्टर सिलेंडर अच्छे से काम नहीं करता है। अब देखिए, कोई भी यूनिट है ना, उसकी वर्किंग जो होती है उसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ब्रेक मास्टर सिलेंडर में आपका क्या होता है, एक मास्टर सिलेंडर होता है, उसके साथ लाइंस जुड़ी होती है। वो लाइंस क्या होता है, आपके ब्रेक से कनेक्टेड होती है। जैसे ही आप अपना ब्रेक पेडल दबाते हैं तो वो जो प्रेशर है ना ऑयल का, वो क्रिएट होता है और उसके कारण क्या होता है, आपके जो टायर्स हैं उनका रोटेशन रुकता है। अब वो ऑयल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसका जो लेवल है ना वो भी उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ब्रेक लाइन्स में। अब अगर कभी भी आपका जो है ब्रेक मास्टर सिलेंडर में डैमेज हो गया या फिर उसकी जो रबर सील्स है ना उनमें कोई डैमेज हो गया, तो आपका जो ब्रेक फ्लूइड है ना वो लीक होने लग जाता है। अब ब्रेक फ्लूइड जब लीक होता है ना तो भाई उसका इफेक्ट आपको दिखता है कि ब्रेक एक तो कम लगते हैं और दूसरी चीज़ क्या होती है, वो जो लेवल गिरता है ना उसके कारण क्या होता है, फॉरेन पार्टिकल्स मतलब डस्ट हो गई, छोटे छोटे पार्टिकल्स हो गए, वो ब्रेक सिस्टम के अंदर घुसने लग जाते हैं। अब ये जो डस्ट पार्टिकल है ये जब ब्रेक सिस्टम में घुस जाते हैं ना तो ब्रेक जो है बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी से लगने लग जाता है। स्पॉन्जी मतलब पैडल दबाने पर ब्रेक जो है रिएक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ब्रेक में क्या है कि ऑयल लेवल बहुत ज़्यादा गिर चुका है। या फिर कभी-कभी क्या होगा कि ब्रेक जो है बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं देगा आपको, क्योंकि भाई उसके अंदर जो है इम्प्योरिटी आ चुकी है। तो भाई अगर ऐसा सीन आपके साथ हो रहा है तो भाई ये बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है और आपको इसको चेक करवाना है कि भाई आपके ब्रेक मास्टर सिलेंडर में कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है या कहीं कहीं कोई लीकेज तो नहीं है। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए। अगर स्पॉन्जी ब्रेक आपको फील हो रहे हैं तो ब्रेक फ्लूइड आपके सिस्टम में कम हो रहा है, आपकी लाइंस में कहीं ना कहीं कोई लीकेज है। तीसरा सिम्टम जो आपको दिखाई देगा कि आपके Brakes में दिक्कत है वो है मीटर में आपको आ, कोई ना कोई वार्निंग लाइट मिल जाएगी ब्रेक से जुड़ी हुई। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि डैशबोर्ड में जो भी वार्निंग लाइट्स दी जाती है ना, वो उनका कोई पर्पज़ होता है और भाई वो हमेशा आती हैं तो भाई कुछ ना कुछ आपको बताती हैं कि गाड़ी में दिक्कत है। जैसे कि आपके हैंड ब्रेक में दिक्कत है तो हैंड ब्रेक लाइट ग्लो करने लग जाएगी। आपकी गाड़ी के इंजन में कोई दिक्कत है तो आपकी चेक इंजन लाइट आ जाएगी, जिसके बारे में एक कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ कि कैसे आपको उससे बचना है और क्यों वो सबसे ज़्यादा डेंजरस लाइट होती है। अब ब्रेक लाइट का भी ऐसा ही होता है, जब ये गाड़ी के डैशबोर्ड में आती है आपको कंसोल में दिखाई दे तो समझ जाइए कुछ ना कुछ बड़ी दिक्कत है गाड़ी के अंदर। अब ब्रेक मास्टर सिलेंडर जब आपका माल फंक्शन करता है ना तो ब्रेक चेक लाइट आपकी गाड़ी में ऑन हो जाती है। अब आजकल की गाड़ियों में क्या है ना कि ब्रेक फ्लूइड डिटेक्टर और मोशन सेंसर और प्रेशर सेंसर भी लगे होते हैं, तो उनसे होता क्या है कि जब भी आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत आएगी तो कंप्यूटर इतने ज़्यादा इफेक्टिव है ना कि वो छोटी सी प्रॉब्लम को भी डिटेक्ट करके आपको एक वार्निंग लाइट दे देंगे। तो आपको पहले ही पता चल जाएगा कि भाई आपके जो है ब्रेक सिलेंडर में कुछ ना कुछ दिक्कत चल रही है और या फिर उसमें वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है जिस चीज़ के लिए वो डिज़ाइन हुआ है। तो ये आपको अर्ली साइंस दिख जाएंगे आपके डैशबोर्ड में ही। आप उन वार्निंग साइंस को कभी भी इग्नोर ना करें। आपको पता होना चाहिए कि इन वार्निंग साइंस का मतलब क्या है। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। कोई भी वार्निंग लाइट आती है ना उसको इग्नोर ना करें, स्पेशली आपकी चेक इंजन लाइट और आपकी ब्रेक चेक लाइट।
अगला पॉइंट जो आपको समझना है वो है कि भाई जब भी आपके ब्रेक जो है बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी से फील होंगे ना, तो स्पॉन्जी Brakes का मतलब ये होता है कि आपका ब्रेक मास्टर सिलेंडर अच्छे से काम नहीं कर रहा है। अब स्पॉन्जी Brakes का मतलब क्या होता है कि देखिए कभी भी जब आपके ब्रेक मास्टर सिलेंडर में कोई लीकेज हो जाता है या उसमें क्या होता है कि एयर चली जाती है ना, तो उसके कारण क्या होता है कि आपका जो Brakes है ना वो अच्छे से नहीं लगते हैं। इसी चीज़ को हम एक और नाम से जानते हैं जिसको हम बोलते हैं सिंकिंग Brakes। सिंकिंग Brakes मतलब जब भी आप ब्रेक लगाते हैं तो ब्रेक धंसने से लग जाते हैं, मतलब आपने ब्रेक पूरा दबा दिया पर वो रिस्पॉन्स गाड़ी से नहीं मिल रहा है, ऐसा लग रहा है कि ब्रेक लग ही नहीं रहे हैं। अब इससे क्या होता है कि भाई देखिए जब भी आपकी गाड़ी के अंदर जो फ्लूइड होता है ना उसमें डस्ट मिल जाती है या फिर उसका लेवल गिर जाता है, तो होता क्या है आपकी गाड़ी में आप जब पैडल दबाते हैं तो वो इफ़ेक्ट उतना अच्छा नहीं होता है, या तो आपका जो ब्रेक फ्लूइड है वो लीक हो रहा है या फिर उसका लेवल इतना कम हो गया है कि आपके ब्रेक में वो प्रेशर क्रिएट नहीं हो रहा है जो आप चाहते हैं। तो उसके कारण क्या होता है ब्रेक स्पॉन्जी से फील होने लग जाते हैं, मतलब आपने प्रेस करा बहुत ज़्यादा लाइट से फील होने लग जाते हैं, वो मज़ा सा नहीं आता है आपको कि जैसे जो हार्ड ब्रेकिंग का होता है ना कि भाई आपने ब्रेक हल्के से लगाया और गाड़ी रुकने लग गई, वो रिस्पॉन्स आपको नहीं मिलता है। तो उस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपको ऐसा फील होता है कि ब्रेक बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी से लग रहे हैं, मतलब आपने दबाया और आपको कुछ नहीं इफेक्ट सा आ रहा है, तो उसका मतलब ये है कि ब्रेक मास्टर सिलेंडर में ऑयल से जुड़ी कोई ना कोई प्रॉब्लम चल रही है, उसको ज़रूर से चेक कराएं। अगर इम्प्योरिटी है तो उसको टोटल फ्लश आउट आपको कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसके बाद आपके ब्रेक जो है नॉर्मली काम करने लग जाएंगे। अब अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, जब भी आप ब्रेक लगा रहे हैं और आपको कोई साउंड आती है ना, एक मतलब घिसने की सी, कि जैसे कहीं मेटल से मेटल टकरा रहा है या फिर एक अजीब सी अनवांटेड सी नॉइज़ आती है ना ब्रेक लगाने पे, तो समझ जाइए कि भाई आपका ब्रेक मास्टर सिलेंडर जो है उसमें कहीं ना कहीं कोई पार्ट जो है वो घिस रहा है या फिर वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है। अब देखिए होता क्या है, जब भी ब्रेक मास्टर सिलेंडर आपका माल फंक्शन करता है, मतलब वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो उससे क्या होता है ब्रेकिंग सिस्टम ना पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे एक अनइवन सा प्रेशर क्रिएट हो जाता है जब भी आप ब्रेक पेडल को दबाएंगे ब्रेकिंग के लिए। अब इससे क्या होगा, जब ये अनइवन प्रेशर पड़ेगा ना ब्रेक पेडल पे, तो इससे जो अंदर के कुछ पार्ट्स होते हैं ना उनका जो डैमेज हो जाता है वो समय से ज़्यादा पहले हो जाता है, जिसके कारण ही वो नॉइज़ आती है। आपको पता चल जाएगा कि भाई कहीं ना कहीं या तो अनवांटेड प्रेशर पड़ रहा है ब्रेकिंग में, या फिर कोई ना कोई पार्ट ज़रूरत से ज़्यादा घिस रहा है क्योंकि उसमें भाई ऑयल का जो लेवल है बहुत ज़्यादा कम हो चुका है, या फिर कहीं ना कहीं कोई लीकेज चल रहा है। तो आवाज़ अगर आपको कोई भी अनवांटेड सी आती है ना गाड़ी के ब्रेक लगाते हुए, तो समझ जाइए कि भाई ब्रेक सिस्टम में कुछ ना कुछ दिक्कत है और ब्रेक को आपको तुरंत चेक करवाना है। ये ना हो कि कोई मेजर डैमेज हो जाए और बाद में आपको पता चले और तब तक क्या है कि खर्चा बढ़ जाए, क्योंकि ब्रेक सिस्टम बहुत ज़्यादा सिंपल चीज़ नहीं है, ये कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से मिलके बनता है। तो आपको ध्यान रखना है, इसको इग्नोर ना करें, ये बड़ा वार्निंग साइन हो सकता है। अब लास्ट जो आपको सिम्टम मिलेगा ना कि जब भी आपके Brakes प्रॉब्लम कर रहे हैं, वो है कि भाई आपकी जो ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है ना वो बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रहेगी। कंसिस्टेंट ब्रेकिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब आप Brakes लेते हैं, क्योंकि भाई आपको पता रहता है मेरी गाड़ी कितने डिस्टेंस पे जाके रुकेगी। अगर आपका ब्रेक मास्टर सिलेंडर अच्छे से काम नहीं कर रहा है ना तो आपकी जो ब्रेकिंग है ना वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करेगी। फ्लक्चुएट से मेरा मतलब ये है कि कभी-कभी तो आपके जो Brakes हैं वो अच्छे से लगेंगे और अगले ही पल होगा कि आप ब्रेक लगाएंगे ना तो पूरी तरह से वो अपनी एफिशिएंसी खो देंगे। अब ये चीज़ बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाती है रोड में, क्योंकि हम क्या होता है अंदाज़ा लेके ही ब्रेक लेते हैं हर बार। हमें पता होता है ब्रेक लेंगे तो गाड़ी कितने डिस्टेंस पे रुकेगी। अगर आप इस चीज़ को ध्यान नहीं देंगे ना तो होता क्या है, कई बार हम एकदम से ब्रेक लेते हैं और ब्रेक नहीं लगेंगे, पैनिक सिचुएशन हो सकती है और हम गाड़ी में से कंट्रोल खो सकते हैं या आगे किसी को हिट कर सकते हैं। अब ये जो है भाई, ये अनसर्टेनिटी जो आती है ब्रेकिंग में, ये रिफ्लेक्ट करती है भाई कि आपका ब्रेक मास्टर सिलेंडर जो है उसको भी आपको चेक करवाना है समय से पहले। अगर आपको ये चीज़ पता चल जाएगी तो भाई आप जो है बड़ा डैमेज बचा सकते हैं, अपने आप को भी सेफ रख सकते हैं। ये ना हो कि भाई ये चीज़ रोड में आपको पता चले और Brakes आपके बिल्कुल फेल हो जाएं। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। जब भी आपको लगता है कि ब्रेक मेरे जो है बहुत स्ट्रेंज सा बिहेव कर रहे हैं, कभी लग रहे हैं, कभी हल्के लग रहे हैं, कभी लग ही नहीं रहे हैं, तो आपको उसको तुरंत चेक करवाना है। उस सिम्टम को इग्नोर बिल्कुल भी ना करें। तो ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो ब्रेक सिस्टम में बड़ी दिक्कत नहीं आएगी और आपका मेजर खर्चा बच जाएगा। तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन ब्रेक से जुड़ी हुई कि भाई कैसे ब्रेक मैल फंक्शन करते हैं और क्या चीज़ है जो उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है। सबसे बड़ा जो फैक्टर होता है ना ब्रेक मास्टर सिलेंडर ही होता है, जो पूरा इस चीज़ को कंट्रोल करता है और उसमें कोई दिक्कत आएगी तो आपके Brakes में वो दिक्कत रिफ्लेक्ट होगी। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं इसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक बने रहे चैनल के साथ। Shridesh Vlogs, thank you for watching.